नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में मैं आपको टमाटर के पौधे की केयर टिप के बारे में बताऊंगी। कुछ बातें जो अगर आप टमाटर के पौधों में शुरू में ही कर लेते हैं तो आपका पौधा पूरी लाइफ अच्छा चलेगा। जब तक टमाटर के पौधे की लाइफ होती है तब तक वो बहुत अच्छा चलेगा, बहुत अच्छी फ्रूटिंग देता रहेगा। आ, सीजन के लास्ट तक वो फ्रूटिंग देगा, बहुत बढ़िया। ये देखिए मेरा टमाटर का पौधा चार फीट से लंबा होगा ये टमाटर का पौधा मेरा। मैंने पौध देखिए कितनी अच्छी फ्रूटिंग स्टार्ट की, अभी स्टार्टिंग का ही टाइम है और देखिए कितनी अच्छी फ्रूटिंग एंड फ्लावरिंग हो रहा है इसमें। तो मैं आपको ये केयर टिप बताती हूँ क्या करना है। इसके लिए हमें सबसे पहले क्या करना है कि ये जड़ के पास से जो चार पांच पत्तियाँ आती हैं टमाटर के पौधे में, उन पत्तियों को और वहाँ से जो भी ब्रांच निकलती है उसे हमें हटा देना है, क्योंकि इसमें फ्रूटिंग फ्लावरिंग ज़रूर हो जाएगी पर फ्रूटिंग नहीं होती है। ये जो ब्रांच होते हैं ये सकर्स होते हैं पौधे के। ये आपके पौधे की प्रोटीन और जो भी विटामिन्स खाद जो भी आप डालते हैं मिट्टी में वो सारा अवशोषित करते हैं और इसका रिज़ल्ट हमें नहीं मिलता है। तो इसलिए इसकी ग्रोथ भी बहुत अच्छी होती है पर इसमें आपकी फ्रूटिंग नहीं आएगी। बहुत होगा तो एक दो टमाटर निकल आएंगे पर इसमें अच्छी फ्रूटिंग नहीं होती है। <clears throat> इसे हम सकर्स कहते हैं। तो ये सारे विटामिन्स को सक करते हैं मिट्टी से और इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा नहीं होता है। तो हमें क्या करना है, वो सारे सकर्स को हटा देना है। नीचे के चार ब्रांच तक, तीन ब्रांच तक आप मोस्टली हटा दीजिए और पत्तियां हटा दीजिए, पूरा क्लीन कर दीजिए ताकि किसी भी, क्योंकि नीचे की पत्तियों से ही किसी भी प्लांट में फंगस लगता है तो वो मिट्टी से टच होता है और जिसके कारण उसमें फंगस लगना स्टार्ट हो जाता है। तो इसे हमें हटा देना है ताकि जड़ों में धूप भी लग पाए, क्योंकि धूप अगर अच्छी लगती है जड़ों में तो किसी तरह का मिट्टी में फंगस नहीं लगता है। हमें इन चीज़ों का ध्यान रखना है। देखिए जैसे मैं हटा रही हूँ इसी तरह से आपको नीचे के सारे ब्रांच को हटा देना है। उसके बाद क्या करना है कि इसकी बहुत अच्छे से मैं, देखिए मेरे पास एक्स्ट्रा पौधे भी निकल आए हैं क्योंकि मैं अक्सर किचन वेस्ट कंपोस्ट का यूज करती हूँ अपने पौधों में। तो उसके कारण क्या होता है कि पौधों में वैसे भी किचन वेस्ट में टमाटर और मिर्च ये सब जो निकल आते तो मेरे ऐसे भी पौधे बिना सीड डाले हुए भी पौधे निकलते रहते हैं। तो वो सब मैं देखिए जो एक्स्ट्रा पौधे हैं जो काफ़ी पास पास है उसे मैं हटा दे रही हूँ कि जो भी मेरे अच्छी ग्रोथ वाले पौधे हैं वो आगे भी अच्छी ग्रोथ के साथ चलता रहे। ये देखिए फ्रूटिंग आना स्टार्ट हो गई है मेरे टमाटर में। इसके बाद क्या करेंगे कि जड़ों की गुड़ाई करके इसके ऊपर मिट्टी चढ़ा देंगे, क्योंकि ये जो नीचे के स्टेम होते हैं उसमें आप देखेंगे कि बारीक बारीक रोएँ की तरह होता है। ये कुछ और नहीं होता है, जब हम मिट्टी चढ़ा देते हैं तो वो जड़ है जो कि पौधे को, को मजबूती देता है और मिट्टी चढ़ाने से जड़ों में डेवलपमेंट हो जाता है बहुत अच्छा। उसके बाद क्या करना है कि हमें सभी पौधों को किसी भी स्टिक से सहारा दे देना है, ताकि हमारा जब फल आए पौधे में तो पेड़ झुके नहीं। झुक के जब वो मिट्टी के पास टच करेगा तो फंगस लगेंगे फ्रूट्स और प्लांट दोनों में। तो इसलिए हमें उसके बाद क्या करना है कि हमें ये सा, सारी प्रक्रिया करने के बाद इसमें एक हैवी फर्टिलाइज़र डाल देना है। ये मेरा पौधा करीब एक महीने का हुआ है। उसके बाद मैंने ये सारे केयर अपने टमाटर के पौधे में कर दिया है। ये देखिए मैं सरसों की खली का फर्टिलाइज़र दे रही हूँ। ये मैं सभी पौधे के साइज़ के हिसाब से इसमें फर्टिलाइज़र डाल दे रही हूँ। तो ये देखिए, इसके बाद मैं आपको 10 से 15 दिन 15 दिनों के बाद मैं फिर आपको अपडेट दूंगी कि मेरे टमाटर के पौधे का क्या हाल है। तब तक के लिए thank you, नमस्कार।